नमस्कार मित्रों, सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ हम बात करेंगे ANM GNM Counselling 2023 को लेकर। इसमें महत्वपूर्ण सूचना एक आई है कि registration as per schedule portal is now open for preferences locking choice choice filling. Kindly submit preferences before cut off date, यानी डेट समाप्त होने से पहले आपको जो है प्रेफरेंसेस लॉक कर देने हैं, चॉइस फिल कर लेनी है, लॉक कर देना है और उस टाइम के अंदर अंदर। तो एएनएम और जीएनएम की मेरिट लिस्ट डिक्लेयर हो चुकी है और उसके बाद 18 अगस्त से काउंसलिंग शुरू हो गई थी। आप सभी लोग जानते हैं राउंड वन के लिए जो अप्लीकेशन जो चल रहा है शेड्यूल्ड, वो चॉइस प्रेफरेंसेस एंड लॉकिंग के लिए जो टाइमिंग दी गई थी वही टाइमिंग ये है। आप देख सकते हैं इस टाइमिंग में जो है यहाँ पर आपको चॉइस फिल करना है और 18 तारीख से लेके 21 तारीख, तो आज 19 हो गई है और मेरे वीडियो रिकॉर्ड करने तक 19 है, 18 की अपडेट है ये, 18 से 21 तक, यानी 19, 20 और 21, तीन दिन अभी आपके पास समय है और इसे लॉक कर दीजिए। इसका जो रिज़ल्ट आएगा, जो अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाएगा वो 24/8/2023 को जारी किया जाएगा। फिर आप पर्टिकुलर उस कॉलेज में रिपोर्टिंग करेंगे और फीस डिपॉजिट और बाकी चीज़ें करेंगे, वो 25 अगस्त से लेके 28 अगस्त तक करेंगे। फिर 30 अगस्त से अगला राउंड शुरू होगा। तो इसलिए एएनएम और जीएनएम के लिए जो हरियाणा में फॉर्म भरे थे, Haryana nurse and nurse midwife council की तरफ से जो फॉर्म आया हुआ था प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए, उसका जिस लोगों ने फॉर्म, जिन लोगों ने फॉर्म को भरा है वो लोग फटाफट अपना जो है चॉइस लॉक करें, जो कॉलेज चाहिए वो करें। कॉलेज लिस्ट भी पड़ी हुई है गवर्नमेंट और प्राइवेट की, उसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिस्ट आपको मिल जाएगी, ये ऑफिशियल वेबसाइट है हरियाणा गवर्नमेंट की, इसी पर आपको लिस्ट मिलेगी। यहाँ कॉलेजेस की लिस्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं, institute list of institutions of for academic session 2023-24 ये अपलोड कर दी गई थी। और उसके बाद मेरिट लिस्ट डिक्लेयर की गई सही आ, सभी की। आप यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं चॉइस फिलिंग आपके लिए। तो ये डिटेल्ड यहाँ पर दिया गया है। उम्मीद करते हैं आप इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच गई होगी। आप अपनी लॉगिन पोर्टल से जाकर इसे अपडेट कर सकते हैं। अपडेट करिए, बताइए कि आपने कितने कॉलेजेस को लॉक किया है। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।